नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहधी महत्तोपुन और शदी को लेकर के आईए आज हम सभी जानते हैं कुल्थी के बारे में कुल्थी का सबसे बड़ा फायदा होता है श्टोन में जिहां कई लोगों को अकसर ही श्टोन की समस्या होती रहती है बार बार ओपरेशन करवाने के बाद भी उनको ये समस्या दोबारा हो जाती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनका शरीर भोजन द्वारा ग्रहन किये शरीर की गंदगी की सफाई करते समय इसको साफ रखने में औसक्षम हो जाती है और यहीं से ये हमारे मुत्राशे को भी प्रभावित करती है तो आए हम जानते हैं कि इससे मुक्ती पाने का सरल और घरेलूनुस्खा क्या होगा कुल्थी में प्राकृतिक पत्री नाशक गुण पाये जाते हैं गुर्दे से जुड़ी कई समस्याइं हैं मसलन गुर्दे में दर्द, मुत्र में जलन या मुत्र का अधिक या कम आना इत्यादी इन सभी समस्याओं में से एक समस्या है जिसकी पीडितों की संख्या लगात बढ़ रही है वह है किड़नी में पत्री आयरुवेद वह घरेलू चिकित्सा में किड़नी की पत्री में कुल्थी को फायदे मंद माना गया है गुणों की दृष्टी से कुल्थी पत्री एवं शरकरा नाशक है वात एवं कफ का शमन करती है और शरीर में उसका संचय रोकती है कुल्थी में पत्री का भेदन तथा मुत्रल दोनों गुण होने से यह पत्री बनने की प्रकृती और पुन्रावरिती रोकती है इसके अतिरिक्त यह यकृत एवं पलीहा के दोश में लावदायक है मुटापा भी दूर होता है 250 ग्राम कुल्थी कंकर पत्थर निकाल कर साफ कर लें रात में 3 लिटर पानी में भिंगो दें सवेरे भिंगी हुई कुल्थी उसी पानी सहीत धीमी आग पर 4 घंटे पकाएं जब एक लिटर पानी रह जाए जो काले चनों के सूप की तरह होता है तब उसे नीचे उतार लें फिर 30 ग्राम से 50 ग्राम पाचन शक्ति के अनुसार देशी घी का उसमें छोंक लगाईए छोंक में थोड़ा सा सेंधा नमक, काली मिर्च, जीरा, हल्दी डाल सकते हैं आप पथरी नाशक और शदी तैयार हो जाएगी इस प्रकार से आपकी आप दिन में कम से कम एक बार दो पहर के भोजन के स्थान पर यह सारा सूप पीजिए 250 ग्राम पानी आवश्य पीजिए यह ध्यान रखिए एक दूस अपताह में गुर्दे तथा मुत्तराशे की पथरी गलकर बिना ओपरेशन के बाहर आ जाती है लगातार सेवन करते रहना रहत देता है यदि भोजन के बिना कोई व्यक्ती रहना सके तो सूप के साथ एक आधो रोटी लेने में कोई हानी नहीं है गुर्दे में सूजन की स्थिति में जितना पानी पी सकें पीने से दस दिन में गुर्दे का प्रदाह ठीक हो जाता है यह कमरदर्द की भी राम बान दवा है कुल्थी की दाल साधारन दालों की तरफ पका कर रोटी के साथ प्रती दिन खाने से भी पथरी पे शाब के रास्ते टुकडे टुकडे होकर निकल जाती है यह दाल मज़ा यानि के हड्डियों के अंदर की चिकनाई बढ़ाने वाली है कुल्थी के अलावा खीरा, तर्बूज के बीज, खर्बूजे के बीज, चौलाई का साग, मूली, आवला, अनानास, बथुआ, जोव, मूंकी दाल, गोखरू, इत्यादी, खाते रहना चाहिए कुल्थी के सेवन के साथ दिन में 6-8 गिला साधा पानी पीना, खासकर गुर्दे की बिमारियों में बहुत हितकारी सिध्ध होता है अब जानते हैं कि कीन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए पालक, टमाटर, बैंगन, चावल, उरद, लेसदार पदार्थ, सुखे मेवे, चोकलेट, चाय, मद्यपान, मानसाहार, इत्यादी मुत्र को रोकना नहीं चाहिए, लगातार एक घंटे से अधिक एक आसन पर नहीं बैठना चाहिए कुल्थी के साथ साथ कुल्थी का पानी भी बेहदलाफकारी होता है कुल्थी का पानी विद्वत लेने से गुर्दे और मुत्राशे की पथरी निकल जाती है और नई पथरी बनना भी रुक जाता है किसी साफ सुखे मुलायम कपड़े से कुल्थी के दानों को साफ कर लें किसी पौलिथीन की थैली में डालकर किसी तीन में या काच के बरतन में सुरक्षित रख लें अब हम जानते हैं कुल्थी का पानी बनाने की विधि क्या होगी किसी खांच के गिलास में 250 ग्राम पानी में 20 ग्राम कुल्थि डाल कर ढख कर रात भर भींगो दीजिए सुबह इस पानी को अच्छी तरह मिला करके खाली पेट पी लिजिए फिर उतना ही नया पानी उसी कुल्थि के ग्लास में और डाल दीजिए जिसे दो पहर में पी लें आप दो पहर में कुल्थी का पानी पीने के बाद पुनह उतना ही नया पानी शाम को पीने के लिए आप डाल दिजिए इस प्रकार रात में भिंगोई गई कुल्थी का पानी अगले दिन तीन बार सुबह दो पहर शाम पीने के बाद उन कुल्थी के दानों को फेक दीजे और अगले दिन यहीं प्रक्रिया अपना ये महीने भर इस तरह पानी पीने से गुर्दे और मुतराशे की पत्री धीरे धीरे गल कर निकल जाती है इसके साथ साथ इसके कुछ एक सहायक उपचार भी होते हैं जिनको भी अपनाना चाहिए कुल्थी के पानी के साथ हिमाले ड्रग कमपनी की सिश्टोन की दो गोलिया दिन में दो से तीन बार प्रती दिन लेने से शिघर लाब होता है कुछ समय तक नियमित सेवन करने से पथरी टूट टूट कर बाहर निकल जाती है यह मुत्र मार्ग में पथरी, मुत्र में क्रिश्टल आना, मुत्र में जलन, इत्यादी को खत्म कर देती है तो यह और शदी दोस्तों आप सभी के लिए बेहद ही लाफकारी और शदी है अगर आप इसका सही ढंग से इस्तिमाल करते हैं तो यह आपकी पथरी को टुकड़े टुकड़े करके बाहर निकाल देती है ऐसी ही नई और शदी लेकर के अगली करी में हम आप सभी से जुड़ेंगे तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार